नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं CHACHA CHAUDHARY OR RAKA series की मज़ेदार comics CHACHA CHAUDHARY OR RAKA KA INTKAM PART 2। अब तक हमने देखा कि व्हेल के पेट में सोया हुआ राका बाहर निकल आया और एक बार फिर उसने तबाही मचानी शुरू कर दी और चल पड़ा CHACHA CHAUDHARY से बदला लेने। पर CHACHA CHAUDHARY और साबू ने राका को प्रोफेसर गोडबोले के विशेष धातु से बने पिंजरे में कैद कर दिया, जिसे राका तोड़ नहीं सकता। अब आगे साबू बोला, चलो एक समस्या तो हल हुई। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, सिर्फ थोड़े समय के लिए। साबू ने कहा, क्या मतलब? क्या यह सच नहीं कि राका अद्भुत धातु के बने पिंजरे को नहीं तोड़ सकता? CHACHA CHAUDHARY बोले, यह सच है, मगर वह ताला तो उस धातु का नहीं बना। सवाल यह है कि यह बात कब राका की खोपड़ी में आती है। साबू बोला, तो फिर हमें क्या करना होगा? वह दरिंदा तो पिंजरे से निकलते ही मार काट शुरू कर देगा। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, हमें एक बार फिर वैद्यराज के गुरु वज्रदेव के पास जाना होगा, वे कोई उपाय बताएंगे। CHACHA CHAUDHARY और साबू हिमालय के घने जंगलों की तरफ चल दिए। CHACHA CHAUDHARY बोले, गुरु वज्रदेव के पास गए बगैर यह समस्या हल नहीं होगी। पीछे से मोगन और बोगन CHACHA CHAUDHARY के घर डकैती करने आ पहुंचे। बोगन बोला, मोगन, यह तय पाया था कि हम उस घर जाएंगे जहां डकैती डालना आसान हो, मगर तुम CHACHA CHAUDHARY के घर ले आए। मोगन ने कहा, बोगन, CHACHA CHAUDHARY और साबू दोनों बाहर हैं, अकेली औरत को लूटना आसान नहीं तो और क्या है। बोगन ने कहा, चोर इलाकों में यह बात मशहूर है कि जब CHACHA CHAUDHARY घर नहीं होता तब उसका घर ज़्यादा सुरक्षित होता है। मोगन बोला, बोगन तू बड़ा डरपोक है, बाहर खड़ा होकर देखता रह कि कोई अंदर ना आए, मैं भीतर जाकर माल लाता हूँ। उधर चाची खाना बना रही थी और सोचने लगी, सब्जी तो बन गई, पता नहीं वे लोग कब घर लौटेंगे। मोगन ने कहा, औरत, तुम्हें जिसका इंतजार था वह आ गया, जल्दी बताओ सारी नकदी व कीमती जेवरात कहाँ रखे हैं। चाची बोली, वे सब अलमारी में तुम्हें मिलेंगे। मोगन ने कहा, तुमने मेरा काम जल्दी निपटा दिया। और सोचने लगा, बेवकूफ़ औरत को पता नहीं कि मेरे पास खिलौना पिस्तौल है, इससे मक्खी भी नहीं डर सकती। यह रही अलमारी। जैसे ही मोगन ने अलमारी खोली, उसमें से रॉकेट निकला और मोगन के पीछे पड़ गया। मोगन बोला, मर गए। मोगन भागता हुआ घर से बाहर निकला। चाची बोली, रॉकेट, इन्हें दूर तक खदेड़ाओ। उधर CHACHA CHAUDHARY बोले, सत्यानाश, मीटर की सुई बताती है कि डीजल खत्म हो गया है। साबू ने कहा, ट्रक को यहीं छोड़ो, आगे पैदल चलते हैं। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, इस तरह हम गुरु वज्रदेव के पास देर से पहुंचेंगे। तभी एक आदमी वहां आया और बोला, नमस्कार चाचा जी, एक बार आपने मेरे बेटे की जान बचाई थी, कुछ देर मेरे अतिथि बनना स्वीकार कीजिए।
CHACHA CHAUDHARY बोले, शुक्रिया दोस्त, हमारे पास समय नहीं है, हमें दूर जंगलों में पहुंचना है। वह आदमी बोला, तो फिर आप पैदल क्यों जा रहे हैं? आप मेरा हेलीकॉप्टर ले जा सकते हैं। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, वाह, यह घने जंगल में आसानी से उतर जाएगा। CHACHA CHAUDHARY हेलीकॉप्टर को लेकर उड़ चला और साबू एक रस्सी के सहारे हेलीकॉप्टर से लटक गया। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, कहो साबू, कैसी रही? साबू बोला, ऐसी एडवेंचरस यात्रा के आनंद का क्या कहना। CHACHA CHAUDHARY सोचने लगे, उत्तर की तरफ उड़ते हुए घंटा हो गया। अगले चंद मिनटों में हम हिमालय के जंगलों पर होंगे। और बोले, हमें जहां पहुंचना था वह अच्छी जगह है, हेलीकॉप्टर उतारना चाहिए। यह कहकर CHACHA CHAUDHARY ने हेलीकॉप्टर नीचे उतार दिया और कहा, सुरक्षित उतर आए, गुरु वज्रदेव को खोजने में कुछ देर लगेगी। साबू बोला, यह जंगल शायद विश्व का सबसे घना है। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, विश्व का सबसे घना न सही, पर जो घने जंगल हैं उनमें से एक जरूर है। साबू ने कहा, पता नहीं गुरु वज्रदेव ने इस जंगल को ही अपने रहने के लिए क्यों चुना। CHACHA CHAUDHARY बोले, उन्हें प्रकृति से बड़ा लगाव है इसलिए। तभी साबू ने वज्रदेव को एक पेड़ पर बैठा पाया और बोला, अरे बाबा, आप यहाँ? CHACHA CHAUDHARY ने कहा, हम आपकी कुटिया की तरफ जा रहे थे। वज्रदेव ने कहा, इस घोंसले से चिड़िया का बच्चा नीचे गिर गया था, इसे वापस यहाँ छोड़ने आया हूँ। CHACHA CHAUDHARY बोले, इतनी आयु में आप ऐसा काम करते हैं जो आजकल के नौजवान भी नहीं कर सकते। वज्रदेव ने कहा, यह यहाँ की जलवायु और इस जंगल की दुर्लभ जड़ी बूटियों के सेवन का असर है। कहो चौधरी, कैसे आना हुआ? CHACHA CHAUDHARY बोले, बाबा, RAKA फिर वापस आ गया है और उसने चारों तरफ कोहराम मचा रखा है। वज्रदेव ने कहा, पिछली बार मैंने तुम्हें इस वृक्ष का फल दिया था जिसमें मनुष्य को चिरनिंद्रा सुलाने की क्षमता थी। इस बार तुम्हें वह भी नहीं मिल सकता क्योंकि इस पेड़ के सारे फल झड़ गए हैं। अब तुम्हें अगले मौसम का इंतजार करना पड़ेगा। साबू बोला, तब तक RAKA हजारों को मौत के घाट उतार चुका होगा। वज्रदेव बोले, तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? CHACHA CHAUDHARY ने कहा, बाबा, आपको कुछ न कुछ उपाय सुझाना ही होगा। आखिर मनुष्य जाति के प्रति आपका भी तो कुछ उत्तरदायित्व है। वज्रदेव ने कहा, ठहरो, सोचने दो। कुछ देर सोचने के बाद वह बोले, यहाँ से पश्चिम की ओर जाने पर तुम्हें एक श्रृंखला मिलेगी। जिस पर्वत पर त्रिशूल वाला झंडा लहरा रहा हो उसके नीचे एक गुफा है। गुफा का द्वार भारी पत्थर से बंद है, उसे उठाना होगा। अंदर जाने पर एक महिला मिलेगी, नाम है शनखो। वह मेरी नानी है, वह तुम्हारी मदद करेगी। साबू बोला, हा हा बाबा, पिछली बार तुमने अपनी उम्र हजारों से ऊपर बताई थी। तुम्हारी नानी भला इस दुनिया में कहाँ होगी?
CHACHA CHAUDHARY बोले, साबू, यहाँ की चमत्कारी जड़ी बूटियों ने इन लोगों को दीर्घायु प्रदान की है। CHACHA CHAUDHARY बोले, बाबा माफ कर दो, हम त्रिशूल वाले पर्वत पर शनखो नानी के पास जाएंगे। वज्रदेव ने कहा, एक बात याद रखना, शनखो अद्भुत जादूगरनी है और थोड़ी गुस्सैली भी, इसलिए तुम्हारा साथी वहाँ कोई गुस्ताखी ना करे। और वे पश्चिम की ओर चल पड़े। साबू बोला, यह जंगल में रहने वाले भी बड़े रहस्यमयी लोग हैं। काफ़ी समय तक उड़ते रहने के बाद वे पर्वत श्रृंखला के ऊपर पहुंचे। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, और वह रहा त्रिशूल वाला झंडा, बस हमें यहीं उतरना है। CHACHA CHAUDHARY ने साबू से कहा, आओ अब हमें गुफा ढूंढनी है। और बोले, वह रही गुफा जिसका द्वार पत्थर से ढका है। साबू, इसे उठाना तुम्हारा काम है। साबू ने सोचा, ओह काफ़ी भारी है। और साबू ने गुफा का पत्थर हटा दिया और बोला, लो चाचा जी, आप अंदर जा सकते हैं। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, संभल कर साबू, गुफा का द्वार तुम्हारे लिए छोटा पड़ेगा, पर अंदर गुफा काफ़ी बड़ी है। गुफा में जादूगरनी शनको नानी अपने तोते के साथ खेल रही थी। वह बोली, ठहरो, कुछ देर के लिए खेल रोकना पड़ेगा। तोता बोला, क्यों, तुम हारने वाली हो इसलिए? शनको नानी ने कहा, नहीं, अभी जो हवा आई उसमें आदमी की गंध थी, कोई यहाँ घुस आया है। उसने हवा में जादुई छड़ी घुमाई और बोली, जादुई रस्सियों जाओ, घुसपैठियों को बांध कर लाओ। और देखते ही देखते CHACHA CHAUDHARY और साबू रस्सियों में बंध गए। साबू ने कहा, ओह, यह क्या हुआ? इससे पहले कि CHACHA CHAUDHARY और साबू कुछ सोच पाते, वे खिंचे चले गए। शनको नानी बोली, इससे पहले कि मैं तुम्हें सजा दूं, बताओ तुम कौन हो और यहाँ चोरी से क्यों घुसे हो? तोता बोला, हाँ बताओ। साबू ने कहा, मैं चाहूँ तो इन रस्सियों को तोड़ सकता हूँ। CHACHA CHAUDHARY बोले, नहीं साबू, धैर्य से काम लो। CHACHA CHAUDHARY ने शनको नानी से कहा, गुरु वज्रदेव ने हमें यहाँ भेजा है। शनको नानी बोली, ओह, मेरे नाती वज्रू ने, तब तो तुम हमारे मेहमान हो। शनको नानी बोली, जादुई रस्सियों, इनके बंधन खोल दो। शनको नानी ने फिर छड़ी घुमाई। साबू ने कहा, हम आज़ाद हो गए। CHACHA CHAUDHARY बोले, अब हम तुम्हें यहाँ आने का मकसद बताते हैं। शनको नानी ने कहा, अभी नहीं, दूर से आए हो, पहले भोजन कर लो। और वे दोनों भोजन करने लगे। साबू बोला, सचमुच यह मेरी पसंद का खाना है। शनको नानी बोली, बताओ मेरा नाती वज्रू कैसा है? उसे देखे कई साल बीत गए, अब वह कमज़ोर हो गया होगा।
CHACHA CHAUDHARY ने कहा, बिल्कुल नहीं, गुरु वज्रदेव हमें पेड़ पर चढ़े हुए मिले थे, उनमें अब भी नौजवानों वाली शक्ति है। शनको नानी बोली, अब इतनी दूर आने का मकसद बताओ। CHACHA CHAUDHARY ने कहा, राका एक बेरहम डाकू है, उसने न मरने वाली औषधि पी रखी है, वह लोगों पर अत्याचार कर रहा है। हमने किसी तरह उसे एक पिंजरे में बंद किया है, पर वह किसी भी वक्त ताला तोड़कर बाहर आ सकता है। नानी माँ हमारी मदद करो। शनको नानी ने कहा, देखो, जादू की भी अपनी सीमाएं हैं, कुदरत के नियमों को वह तोड़ नहीं सकता, इसलिए मेरा जादू भी राका की जान नहीं ले सकता। हाँ, एक उपाय है, यह बोतल ले जाओ और राका को इसमें बंद कर दो। जब तक इस बोतल का कार्क लगा रहेगा वह बाहर ना आ सकेगा। साबू बोला, हाँ हाँ, राका किसी चूहे का नाम नहीं है, वह लंबा चौड़ा पहाड़ जैसा आदमी है, इतनी छोटी बोतल में वह कैसे आएगा? आओ चाचा जी चलें, यहाँ आकर मुझे निराशा हुई। शनको नानी बोली, ठहरो, यह देखते जाओ कि पहाड़ जैसा आदमी इतनी छोटी बोतल में कैसे आता है। शनको नानी जादू के इशारे करती है। तभी साबू हवा में झूल गया और बोला, ओह अजीब बात है। शनको नानी ने कहा, आओ। साबू बोतल में कैद हो गया। शनको नानी बोली, अब पता चला कि इतना बड़ा आदमी बोतल में कैसे आता है। अगर कार्क लगा दूं तो तुम बाकी की उम्र अंदर ही गुजारोगे। CHACHA CHAUDHARY बोले, नहीं नानी माँ, ऐसा मत करना, मैं साबू की तरफ से माफ़ी मांगता हूँ। शनको नानी बोली, कोई बात नहीं, बच्चा है, मेरा नाती वज्रू भी बचपन में बहुत शैतान था। शनको नानी ने साबू को बोतल से बाहर निकाल दिया और बोली, चलो बाहर निकलो। साबू बोला, शुक्र है, तुमने तो मेरा दम खुश्क कर दिया था। साबू ने कहा, नानी माँ एक बात बताओ, तुम्हारी उम्र कितनी होगी? CHACHA CHAUDHARY बोले, फिर गुस्ताखी, जानता नहीं औरतों की उम्र नहीं पूछते। CHACHA CHAUDHARY बोले, अच्छा नानी माँ, हम चलते हैं, उम्मीद है हम अपने मकसद में कामयाब होंगे। शनको नानी ने कहा, अगर राका का बाल भी अंदर चला गया तो बाकी का शरीर बोतल अपने आप खींच लेगी। CHACHA CHAUDHARY और साबू वापस शहर की तरफ चल दिए। साबू सोचने लगा, हेलीकॉप्टर के पंखे तेज हवा फेंक रहे हैं। उधर एक आदमी बोला, राका बैठा क्या सोच रहा है? सिपाही ने कहा, यही कि बाकी की जिंदगी इस पिंजरे में कैसे बिताऊंगा। लेकिन राका किसी और सोच में था। पिंजरे पर लटकते ताले ने अचानक उसका ध्यान आकर्षित कर दिया। राका सोचने लगा, इसे मैं तोड़ सकता हूँ। सिपाही बोला, अरे क्या करते हो, ताला छोड़ दो, नहीं तो मैं गोली मार दूंगा। राका ने जोर से ताला खींचा और ताला टूटकर अलग हो गया। सिपाही ने राका पर गोलियां चलाई और बोला, रुक जाओ। राका बोला, चूहे। और राका ने सिपाही को अपने पैरों के नीचे कुचल दिया। उसने अपनी तलवार उठाई और बोला, CHACHA CHAUDHARY, जब तक तुम चलकर मेरे पास नहीं आते मेरी तलवार नरसंहार करती रहेगी।
और राका के पाँव जहाँ पड़ते वहाँ लाशें बिछ जाती। चलते चलते राका एक पुल पर पहुँच गया और सोचने लगा, यहाँ एक साथ सैकड़ों लोगों को मारा जा सकता है। इस पुल पर से रेलवे लाइन गुजरती है, अगर मैं इसे तोड़ दूं तो वृक्ष का यह तना पुल तोड़ने के काम में आएगा। और उसने एक पेड़ के तने को उठा लिया। मजबूत हाथों ने तने से प्रहार करना शुरू कर दिया और पुल टूटना शुरू हो गया। कुछ ही मिनटों में एक्सप्रेस ट्रेन आती दिखाई दी। यात्री आपस में बातें कर रहे थे। मैं छुट्टियां मनाने कश्मीर जा रहा हूँ। दूसरा बोला, मेरा यह बिजनेस टूर है। तभी गाड़ी टूटे हुए पुल से नीचे जा गिरी और सभी यात्री नीचे बह रही नदी में गिर गए। राका बोला, हा हा, सारे के सारे पानी में दफन हो गए, अब आगे बढ़ना चाहिए। राका शहर में पहुंच गया। एक आदमी बोला, रोमी, मैंने बर्थडे केक खरीद लिया है। रोमी बोली, मैंने साड़ी और कुछ कपड़े खरीदे हैं। अचानक राका को देखकर वह डर गए और चिल्लाए, राका भागो, वह सबको मार डालेगा। और जान बचाने के लिए भगदड़ मच गई। लोग आखिर भागते कहाँ, राका की तलवार उन पर बरस पड़ी और राका ने सबको काट डाला। वह एक कस्बे से दूसरे कस्बे सबको उजाड़ता चला गया। हेलीकॉप्टर में बैठे CHACHA CHAUDHARY ने सोचा, नीचे शहर जल रहा है, लगता है राका पिंजरे से आज़ाद हो गया है। CHACHA CHAUDHARY बोले, हाँ वह रहा शैतान, शहर के बाहर ही मिल गया, शायद अपना काम करके रुखसत हो रहा है। राका ने कहा, नीचे उतरो कायरो, मुझसे कब तक छिपते रहोगे? तुम समझते हो कि आसमान में तुम सुरक्षित हो क्योंकि वहाँ मैं नहीं पहुँच सकता, पर जान लो जब तक तुम नीचे नहीं उतरोगे मेरी तलवार लोगों को काटती रहेगी। उधर नीचे एक बीमार बुढ़िया रास्ते पर जा रही थी। उसने कहा, सारी रात बुखार चढ़ा रहा, जाकर अस्पताल से दवाई लाऊं। राका बोला, बुढ़िया अब तुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं, राका तेरे सारे कष्टों का निवारण करेगा। साबू बोला, बुजदिल, बीमार औरत को मारना चाहता है, मैं आ रहा हूँ। यह कहकर साबू ने राका के ऊपर छलांग लगा दी। राका बोला, अब तक तुम कोई ना कोई चाल चलकर बचते रहे, लेकिन आज तुम्हारा अंतिम दिन है। साबू ने कहा, मुझे भी आज तुम्हें ठिकाने लगाना है। राका ने तलवार से साबू पर वार किया, लेकिन साबू बच गया। राका बोला, राका जब नाराज होता है तो धरती के सारे प्राणी कांप उठते हैं, आखिर कब तक बचोगे? साबू ने सोचा, मैं थक चुका हूँ, परंतु मैं चूका नहीं कि उसकी तलवार ने मेरा सिर धड़क से अलग किया नहीं। CHACHA CHAUDHARY एक पेचकस लेकर वहां पहुंचे और बोले, यह शैतान निहत्थे साबू पर वार किए जा रहा है, यह पेचकस राका का ध्यान शायद कुछ बटा दे। CHACHA CHAUDHARY ने पूरे जोर से पेचकस राका के पैर पर दे मारा। राका आग बबूला हो उठता है। राका ने कहा, चल हट, दो शेरों की लड़ाई में मच्छर का क्या काम। और उसने CHACHA CHAUDHARY को हवा में उछाल दिया।
CHACHA CHAUDHARY दूर सूखे घास के ढेर में जा गिरा। CHACHA CHAUDHARY ने सोचा, ओह, वह जादुई बोतल घास फूस में कहाँ खो गई, उसे ढूंढना जरूरी है। इस बार राका की तलवार साबू के कंधों को तराशती हुई चली गई। कंधे से खून बह निकला। जख्मी शेर की तरह साबू गुस्से से पागल हो गया और जब साबू को गुस्सा आता है कहीं ज्वालामुखी फटता है। साबू ने एक जोरदार मुक्का राका के मुंह पर जड़ दिया और बोला, यह लो बायां, मेरा कंधा जख्मी करने के लिए, और यह रहा दायां। राका चक्कर खाकर चित हो गया। साबू ने राका को कंधे में उठा लिया और बोला, चाचा जी बोतल लाओ, इस जंगली जानवर को बंद कर दें। CHACHA CHAUDHARY बोले, अरे वह कमबख्त तो मिल नहीं रही। साबू ने कहा, जल्दी ढूंढिए, इस भारी भरकम को मैं ज़्यादा देर तक उठाए नहीं रख सकता। राका बोला, मुझे नीचे उतारो। CHACHA CHAUDHARY बोले, आहा, मिल गई नानी माँ की जादुई बोतल। साबू मैं आ गया, फेंको उस पिशाच को। साबू ने राका को जमीन पर फेंक दिया। CHACHA CHAUDHARY बोले, हाथ बोतल में प्रविष्ट कर गया, बाकी शरीर भी अंदर आ रहा है। राका ने कहा, मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो। CHACHA CHAUDHARY बोले, अब आप अंदर ही तशरीफ रखेंगे। साबू ने कहा, इस बोतल का क्या किया जाए? CHACHA CHAUDHARY बोले, मेरे ख्याल से गड्ढा खोदकर इसे गाड़ दिया जाए। जमीन के अंदर होगी तो इसका काक नहीं खुलेगा और ना राका फिर कभी बाहर आ सकेगा। कुछ ही मिनटों में गड्ढा खोद दिया गया। CHACHA CHAUDHARY बोले, साबू बस काफ़ी है। CHACHA CHAUDHARY ने राका से कहा, जाओ राका, तुम जिंदा रहोगे पर जमीन के नीचे, जहां तुम किसी को कष्ट ना दे सको। राका बोला, मुझे बाहर निकालो। गड्ढे पर मिट्टी डालकर जमीन बराबर कर दी गई। CHACHA CHAUDHARY ने साबू से कहा, चलो घर चलें, तुम्हारी चाची इंतज़ार कर रही होगी। उस दिन शहर को दिवाली की तरह सजाया गया। एक बच्चा बोला, माँ आज दिवाली नहीं है, फिर भी घरों में दिए क्यों जलाए गए हैं? उसकी माँ ने कहा, क्योंकि जालिम राका को ज़मीन में गाड़ दिया गया है। तो यह थी CHACHA CHAUDHARY और RAKA की मज़ेदार comics. ऐसे ही मज़ेदार comics के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।